गूड मॉनिंग दोस्तो आज मैं आपको बताती हूँ कि यह जो नीम की खली की जगे अगर आप ये नीम की पतियां भी अगर आप यूज करोगे ये मैं अख़टा इक पार्क है पार्क में वहां से ये पेड सूखर उसकी पतियां गिर जाती हैं जैसे मतलब वो cutting कर दी थी तो उसकी पत्तियों को इखटा गरके हमने इंगा लिया है तो इनको मैं साथ में जैसे हम जो compost बनाते हैं compost के साथ जैसे गीला कच्रा जो हम जो गीला वाला जो पील वागरा हैं सारी हम डालते हैं उसके साथ हम एक portion इसका भी डालते जाएं और थोड़ा जादा भी डालते हैं तो उससे हमारी जो organic compost खात है वो जल्दी बनेगी composting जो हो रही है हमारी उसका process जल्दी होगा और इसमें जो नीम की जो गुण है वो भी उसमें साथ में आते रहेंगे जो fungus वगरा जो लगती रहती है plants में वो भी नहीं लगेगी और ये बहुत फायदेबंद हो जाएगा तो इस तरह से आप एक साथ जब भी composting कर रहे हो तो इस तरह से सूखी पत्तियों की अगर आपके पास नहीं है आपके garden में उतनी नहीं होती है तो आप इस तरह से यह देखे इसमें बिल्कुल सूखी है और यह इतनी बुर्बुरी सी है कि आप आराम से यह देखे मैं इसको बताती है अपने हाथ से ऐसे करने पर यह बिल्कुल यह कुछरा हो रहा है इनका और कितना देखो आप अपने जो भी planting वगरा करते हो गमले मे तो उसमें भी आप नीचे की तरफ इनको डाल सकते हो तो इससे चीटियां लगने का और यह भी बहुत फाइदा हो जाएगा और जो गमला है आपका वह इतना मतलब लाइट रहेगा एक तरह से यह आपकी उसका भी काम करेंगी को को पीट वगरा जिसके लिए लाते हो तो इसके फाइदा तो ही तो यह काफी बढ़ा देखो इस तरह से आप लेकिया सकते हो यह कट्टा में भरके और आराम से अपने प्लांट में भी डालते रहे हैं इसको मिट्टी बनाते टाइम और अगर आप कंपोस्टिंग घर पर यह करते हैं आप खाद बनाते हैं अपनी च जो गीला वाला है उसका जितना है उससे डबल डाल दीजे और यह तो आपको आराम से कहीं किसी भी पार्क में मिल जाते हैं सूखे पत्ते तो आराम से तो आप उनको कलेट करके ला सकते हैं थैली में रखके तो बहुत इफाइदे बंदर रहेगा आपके प्लांट के लिए इसी के साथ नेक्स वीडियो में मैं फिद से मिलती हूँ बाए